नमस्क्राइब दोस्तों आपका अपने यूट्यूब चैनल लानिंग बाइड दूइंग में आपका स्वागत है आपको पता ही है यह रिजनिंग के प्रैक्टिस सेशन्स है क्योंकि मैं बैसिकली रिजनिंग का जो अपना ट्रोपिक कोडिंग डिकोडिंग चोड़ा था उस के सारे टाइप्स और सारे कंसेप्ट आपको कावर करवा चुका हूं और इसमें प्रैक्टिस सेशन के थुरू आपकी प्रैक्टिस भी बजाएगा और आपको आईटेया भी लग जाए कि इस पर गालते कॉर्शन्स एग्जामिनर आपसे पूचता है तो चलिए क्लास करने कोशिश करें इतने मैंने प्रैक्टिस आपको करवा दिये तो आशा करता हूं आपको एसे जड़ तक के सभी जो नंबर्स की पोजिशन्स एलफबेट्स की वो एकदम याद हो चुकी होगी तो आज मैं इसको रिपीट ना करते हुए आगी चलता हूं सेम इसमें रिव अपको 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 यह आते हैं तो ही आप इसमें कुछ भी कोशन्स कर पाएंगे अधरवाइस कुछ कोशन नहीं कर पाएंगे आप तो आपको सबसे पहले यह तीनों कंसेप्ट आने बहुत जरूरी है तो चलिए स्टार्ट करते हैं जैसे कोशन दिया है कोशन नंबर ब इन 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 के सामने की कोटिंग दी गई है यहां पर इसका वर्ड है और इसके सामने की कोटिंग है तो यह हमें फाइंड आउट करना है कि इसके पीछे का लोजिक क्या है इसकी के बेस पर एक तो तीन चार पांथ छह साथ आट नग दस कोशन है इसके बेस पर तो चलिए स्टार्ट करते हैं कि हम कैसे इसको सुल्फ करेंगे तो जैसे कि आप देख पा रहे हैं इसमें सबसे पहले मैंने इसमें जैसे कोशन में दिया गया था वह एजिसे कि बार बार हमें कोशन की आप बार बार देखना ना पड़े तो जो उसमें कोशन में दिया था वो as it is मैंने यहां पर सब नॉट कर लिया यह आप देख भी रहा होगा आपको सामने बेंगे जो नंबर की कोशन है वो भी हर जग ऐसे ही नॉटिंग की गई है जैसे कोशन में दिया गया था अगर आपने मेरी जो बेसिक जो कंसेट्स वाली क्लास्टिज देखे होंगे तो आपको देखते ही कोशन टिप्स पर समझ में आ गया होगा तो इसमें हम देखेंगे इसके बीच्छे का लोजिक क्या हो सकते हैं अब जैसे हम देखेंगे इसमें o जो है वो वोवल्स है और c जो है और r भी है और e यहां पर वोवल्स है तो सेम अब हम इसमें हर जो यह लिखा हुआ है इसके नीचे वोवल्स और इसके नीचे लिखते हैं कि या ऐसे ही बन पारी है इसको दो जैसे मैं आपको एक्जामपल के दरफे पहले है यह ही वाला बता रहा हूं जैसे बी, सी, जैसे बी, सी, बी, यानि वोवल्स और बन पारी है ऐसे मैंने हर किसी के नीचे लिखा हुआ है आप इसको ब्रैक्टिस करोगे खुछ से करे होगे तो आपको जब दी से असानी समझ में आएगा तो यहां पर वी, सी, बी, सी, बी, सी, बी चीए है यहां पर यह वाला और दुनों की कोडिंग एक है तो इसमिंचे कोडिंग का फॉर्वपार मैट है वो यह है और वो वो यह खुझा यार आड़ को डीकोड करना है यहसे जी और यहां पर कॉश्रों चम्शां से तो यहां पर वो जो जो सै जो डेंगानना है इसको एक वोड कांदे मैंने फीक स आपन है किया है तो वह बस कॉनसरेंट से का il कॉंसरेंट से का फिर जया है इस एक बैसके सो मोणियर I can okay Q1 नमबर वन कहा गया था हमें H O U R तो सबसे पहले हमने H को क्या होते हैं Consonant O को जाब होते हैं U को जाब होते हैं वोवल्स और R को Consonant तो सबसे पहले हमने C V C V यह रेखा हमकी कहां बन रहा है C V C V नहीं हाँ यही है V C C V V C तो 24 6 6 24 6 6 24 6 की को जाब हो गई Okay, got it Question number second कहा गया था इसमें O N C E तो उसकी को जाब है V C C V V C C V V C C V This is the coding And the answer is 24 24 24 Okay, got it Question number third Icon I is vowels C is consonant O is vowels N is consonant 24 24 Now, कैसे आया Here आप Find out करो If you find out करो गए तो V C V C कहां दिया गया है तो V C V C यहां दिया गया है तो इसका गई 24 24 24 Okay, got it Now Come to question number four Find out the code of 10 10 means C V C So, we have to find out the code of C V C C V C C V C is 243624 2434 243624 Now, come to the next question Question number five Nine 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 And I N E And we know to see consonant I Vowas N consonant E Vowas Now, next is We have to find out the coding of C V C V C V C V C V C V Hope Chauvis V Alice Chauvis V Alice Chauvis V Alice Chauvis V Alice Okay I hope guys You understand all the questions From one to fifth Clearly Now, come to question number six Question number six Is something different So, please read it carefully In each question A code is followed by three words Written in capital letter You have to decide which of the given three words Can be denoted by the representative Code given in A, B and C Choose appropriate answer from the given answer choice This is the code given to you Vara Chauvis Chauvis Vara And you have to find the word So, come to our answer Vara Chauvis Chauvis Vara First of all, we have to decode Vara Chauvis Chauvis Vara means Vowas consonant consonant Vowas I already mentioned here Vowas consonant consonant Vowas And the option number A, B and C Is given in the question So, you have to check it I, R, I, S I, Vowas I, Vowas R consonant I, Vowas S, Vowas S, Vowas Okay But we have to VCCV Wrong Next A, N T, E A, Vowas N, Vowas N consonant T, E Vowas T, E Vowas Vowas V, C, C, V V, C, C, V V, C, C, V Next Option number C I, N, C, A Vowas Consonant consonant Vowas Vowas Consonant consonant Vowas Correct That means answer is B and C Both Now come to Question number 7 Chobis Chai Chobis First of all We have to decode this Chobis Chai Chai Chobis Means C, V, V, C C, V, V, C C, V, V, C Okay Now come to the options Option given A Given in the question is F, E, T C, V, V, C C, V, V, C That is C, V, V, C Correct answer Next D, O, E, S C, V, V, C This is also correct A, C, M, E C, V, V, C This is also correct That means All the options A, V, C Are correct For solution number 7 Come to the 8th question 30, 24, 30 First of all We have to decode 30, 24, 30 Means V, C, V I have mentioned here V, C, V And come to the options Option A A, T, E Overs, Consonant Overs Got it Correct O, N, E V, C, V Correct E, R, A V, C, V Okay Got it In question number 8 also All the options Given in the questions Are correct Now come to solution number 9 Or You can say question number 9 24, 36, 24 First of all We have to decode this Code 24, 36, 24 24, 36, 24 24, 36, 24 Means C, V, C I have mentioned here Already Now come to options A H, U, B C, V, C Correct S, K, Y C, C, C Incorrect A, P, E V, C, V Incorrect This is also incorrect For question number 9 Only A option Is the correct answer Now come to question number 10 18, 24, 18, 24 So first of all We have to decode this For decoding We have to go through the questions And the Our solution Primarily V, C, V, C Mention here V, E, T, O C, V, C, V Incorrect L, A, T, E C, V, C, V Incorrect D, I, M, E C, V, C, V Incorrect In examination Mostly The answer The answer examination is nervous and here V, C, V Here and here Recording This Now, move to our next question This question Let's go Okay in a certain code language gloves are found there is written as vg two pairs of gloves written as so this is the question we have to find the solutions but before going to solution we have to find out the logic encoding recording use so now move to solution part to find out how we will solve this question with understanding and with accurately i'm not question as it is in our answer sheet so that we have not to move again and again to questions and we can find it our solution easily and very fastly and accurately okay so we go through line by line to decode this this is the extra part and this is also okay just a minute there is no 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 there is the part of the sentence but is written as is not part okay gloves are found there what is this two pairs of gloves this first we have to find out the common things in line one and two gloves gloves are common so if we watch in the coding session and the similar is x a and x a we have mentioned one by one then we have to compare one three found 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 one three which director is common vg vg now one vg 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 ठीक है यहां तक कोई दिकत नहीं कर गया असानी चे समझना आ गया होगा आपको इतना तो उसके बाद आप बचा फॉर्थ लाइन में अल पैकेट्स तो अल पैकेट्स का इसमें क्या कोडिंग है अल पैकेट्स की जो इसमें बचे हैं यहां पर ओ एम और क्यूब के बचा है तो ओल का ओ एम भी हो सकता है बीच में श्लैश का जो साइन है वो यहां पर ओर के लिए यूज किया है ठीक है अब हमें का गया है कोशन में कि टी आई किस की कोडिंग है तो इसी वेज़े से यहां पर नॉट किया गया तो आप असाइन की कोश्चन के आउसर कर पाऊगे टी आई दोनों में आ रहा है यहां पर तो पेर्स भी हो सकता है और ओफ भी हो सकता है ठीक है फाउंड कि फाउंड किस की कोडिंग है तो फाउंड का वी जी हो गया और सी ओ तो अगर जैसे आप पहले यह नॉटिंग कर लोगे तो उससरे कोश्चन आपके साइन्स हो जाएंगे न्यू राइटर गलव्स गलव्स झलक चूलव्स Eицे यहु ए No NU और वसींग हो उसचछिस थेफरोगे झाल विस제रत कर भी होईंग ईस्टे एफ तोसों हाँ धर और कोड़ जावविस कोडे कर खोगे भी है उसक्षन all blue packets question में दिया है blue का off है और all blue packets का निकालना है हमें all का हमें नहीं बता चुमकि all इसमें दिया हुआ यहां पर है omqk और packets भी है तो omqk तो इसमें आएगा ही हाएगा यह दुगन कम हो गया blue blue का च्या है of या af जो भी लिखाए है यह तो यह इसका answer आगिया तो उम्मित करता हूँ कि question आपको अच्छे समझ में आ रहे होंगे लेकिन जब भी आएंगे जब आपने practice की है जो मैंने concept से काए उनको समझा है द्यान जित्तो next question पर move करता है हम question यह दिया गया है यहां पर now move to solution part जैसे मैंने health question में किया है कि पहले जो question में दिया गया वो पहले ने note किया है जिससे कि आप ही पर better understanding हो सेगे तो इसमें भी देखे हैं हम पहले line में दूसरे में क्या comment है तो अगर हम ध्यान से देख रहे है facing problem common आ गई with नहीं है और health भी तो इसमें दो common आ रहे है health भी और problem भी तो यानि आप हम इसको थोड़ा सा नीचे करके लिखते हैं क्योंकि चार है तो पहले उपर दो जगे छोड़े दें facing और common लिख लेते हैं यहां पर नीचे यहां पर problem और health तो यहां नीच यहां इसमें तो होगा हritis है अब 2 और 3 में देखते हैं क्योंओ common है तो जब हमने देखा तो इसमें rise common नंजलाए हमें तो इसमें भी देखते है तो rise का nossa और तीब में और क्यूंओ cog js". और बाद देक्ते हैं जब हम सेब स्त क्योंओ और थड में common देख रहे हैं, तो with common आ रहा है, मेरे यह सामने आ रहा है, तो आशागर हम आपी सामने भी आई रहा होगा, तो with common आ रहा है, first में और third में, तो इसका जो code है, snk, यह common आ रहा है, यह हमने यहाप में लिख दिया, first में और fourth में, facing common आ रहा है, first और fourth में, तो NGI, NGI में इसका यहाप लिख दिया, fourth में आप जैसे challenge है, तो challenge third में और fourth में है, ठीक है, तो अगर हम देखें किसमें third में और fourth में यह common है, riy, riy, तो यह मैंने यहाप लिख दिया, यह तना को समझ में आ रहा है, ठीक है, तो पहली line में problem और health बचा, तो इसका कोई अभी solution नहीं आया, और इसमें भी problem और health और on है, तो इन दोनों के जो MLP और HID, इसके कुछ ना कुछ एक है, और on क्योंकि जो इसमें बच गया, फिर यह बचा SA, तो SA का on, यह से आ गया, third में किवल बचा every, every का ine आ गया, फॉर्थ में each day बचा, तो इसमें NOP और HUS बचे हैं, तो इसमें कोई भी किसी का हो सकता, ऐसे, तो इसको कोशन में किसका code है, तो इसका code है, जो इसे देखों है आपकोशन में, every का, तो every आ गया, RIV, RTB, ROI, किसका code है, RIV, RIV देखेंगे अगर हम यहाँ पे तो challenge, चैलेंज का, और RTV किसका है, RTV देखेंगे तो rise का है, ओके, और ROI, ROI यह हमें option देखके, हो जाएगा, तो आप देख रहना हो जाएगा, facing का code यह है, तो facing का code है, NGI, NGI, RIV, SNK और MLP, RIV यहनी challenge, SNK यहनी with, MLP, यहनी problem यह health में से, कोई भी एक हो सकता है, यह दोनों, जैसे भी option में दिया होगा, अगर और होगा, तो यह character जाएगा, और एक होगा, तो वो भी हो जाएगा, अगर none of these नहीं है, तो, और day, तो day की coding क्या है, NOP और HUS, यह हो गया, ठीक है, चलते नेक्स पोशन गया, पोशन यह दिया गया, एक बार आप पड़ो इसको, cut a donkey fun ear, इसका मतलब मत निकाल लाग, cut a donkey, don a donkey, you cut out, फिर fun होगा ear में, ऐसे करके cow doll fabricant elbow, तो यह cow doll होगी, fabricant elbow गया, can deer 411, तो ऐसे भी मत करना, ठीक है, move on our solution part, तो इसमें जैसे यह दिया हुआ है, मैंने question जैसे अभी तक बताया था, सब कुछ, यह थोड़ा different है, को लिए notting तो कहनी पड़ेगी समझेना है तो, कि मैंने note किये, यहाँ पर यह देख पारे होंगे आप एक symbol है, एक number है, और एक letter है, फिर एक symbol, एक number और एक letter, जब आप इसकी practice करो, तो मैं एक request करूँगा आप पहले video को post कर दिना question पर ही, इसके बाद आप इसको try करना, और अगर नहीं आए, तो फिर solution को देखना, और अगर आजा है, तो solution के आप मैंच करना क्या आपका सही बना है या नहीं बना है, तो जब हमने इसको ध्यान से देखा, तो इसके जो symbols, letters और number इन तिनों के पीछे का logic है, वह हमें find out करना था, तो इसके लिए मैंने mention कर लिया, symbol है, letter और number है, तो सबसे पहले मैंने symbol note के लिए यहाँ चारी symbol का use हो आए, जैसे कि यहाँ पे and हो गया, dollar हो गया, star हो गया, तो मैंने चारों के यहाँ पे noting किया, और जब मैंने observe किया, तो जो इसका पीछे का logic नजर आया मुझे, वह आया जाया है, जहाँ है कि अगर C से go letter start हो रहा है, तो उसमें, जो use किया गया symbol हो है, and, और वहीं D से start हो रहा है, तो वहाँ पे dollar use किया गया है, और वहीं star से हो र हो गया, यह, तो आपको हैं पर दिख भी पारा होगा, okay, now कह गया है कि letter के पीछे की coding क्या है, तो last letter of a word, R, Y, R, D, यह Y हो गया, यह R हो गया, यह R हो गया, और यह D हो गया, ठीक है तो हमें दो चीज़े पता चल गई है, एक symbol, दूसरा letter, third, number, जो number use हो रहा है, उसकी जो logic के पीछे का, वो है last letter की position, D का अगर देखें यह तो 4, plus total number of letter in a word, कितने हैं 3, 7, तो 7 किसमें आ रहा है, इसमें, और D का last, D है, and का last, D है, और E से start हो रहा है, हो रहा है, E का hash हो गया, ठीक है, है एना असान सा, इसके वेसे कुछ questions हैं, वो देखते हैं, F, E, A, R, fear का quote क्या होगा, तो F से start हो रहा है, तो star यहां पर आ गया, R, R आई गया, R का number होता है, 18, 18, 18, 22, यह आ गया, star का मतलब क्या होता है, तो star का मतलब यहां पर लिखाए, F होता है, तो यह आपका आ गया, ठीक है, पूछा है कि अब यह end का मतलब जा होता है, तो end का मतलब C होता है, यह हम पहल का मतलब यहां पर ई तो ई आ गया जी लास्ट का है तो जी लास्ट में आए गया अब कह गया था कि नमबर तो नमबर अगर आपको निकाला होगा तो जिस लास्ट एक वोईशन जी यह वोईशन कितने होदी साथ साथ में कितना चोड़ें तो साथ में तो तीन जोनना पड़ेगा तो हमें e confirm होगया और जी confirm होगया अब इसका नहीं पताता है तो यह हमें option से निकाला एग जोगी इसमें तीन लेटर आ रहे हैं ओके तो आप इसके options भी देख सकते हो यह है तो इसमें एग suitable है next fan coil evening or decktel इनको आपको decode करना कि क्या होगा तो सबसे पहले f से starting हो रहा है तो start n के c का end और यह पहला और आखरी तो hds आई रहे है यह इसमें को कोई सोचना प्रेकना कुछ आई नहीं दिमाग लगा नहीं है ठीक है अब बचा बीच का तो लास्ट का लेटर किया n 14 प्लस 3 17 l 12 प्लस 4 16 y 25 प्लस 5 30 l 12 प्लस 18 तो यह ऐसे हो गए हैनका भी असान से अब मूब करते हैं अपने next question के और तो rail पागल हो गई बन जार जो रैपिड हो गए बोट मंकी हो गए माइकरोब और रैंसम जम्प यह सब इनका अब हमें decode करना है ओके तो नाव और नाव सोलिशन पाट यह जैसे मैंने note कि है न सबसे जरूरी आपको भी note करना आना चाहिए क्योंकि अगर आप चाहओगे कि पहली बारी में ही बिना note कि है और सब कुछ आप कर लो तो impossible नहीं हो पाए गए आपके लिए और जब भी आप यह वीडियो देखो जितनी बार भी यह वीडियो देखो तो मैं को मुझा सबसे पहले ही questions अगर आपने मेरी basic concept के वाले topics हैं जो वीडियो जब हो अगर आपने देखी हैं तो उसके वह सबसे पहले हैं आपके खुछ से try करना कि क्या आप कर पा रहे हो पहर आप नहीं कर पा रहे हो ता आपके basic concept कि जो practice है वो आपको और करने पड़ करेंगे अगर आपको ऐसे ही और questions चाहिए तब भी मुझे बता देना मैं और share करूँगा आपके साथ में तो और question भी मैं खुद ही करवाँ को जैसे कि आपके अच्छे से concept clear हो जाए और जो understanding है वो better हो जाए तो अब इस question के और move करते हैं तो इसमें RAIL का गया है तो अब यह पीछे का गया है तो इसरी coding decoding करनी है तो इसके पीछे हमें logic निकालना पड़ेगा कि यह कैसे क्या हो सकता है इन सब के पीछे का logic अगर आप इना से अगर देख पा रहे होँगे तो आपको इसमें भी नेजर आ हरा हो और आ-लास्ट में है युष उस्छे आपको एक आइडिया लगया होगी जुल्रा लास्ट लेटर हो तो क्या है बताओ इस लास्ट लेटर इसमें युज़के है वह जो अपना जो से जो लेक्टर petals starting हो रहातो आर में और भी हauth हां तीनों में आर रहा है तो आर में rapid ransom राइब है जो आर से our city ऐसका है तो है यह भी ओक है दो हो गए तो है तो है यह यह जो ख़िया तो हुंक अब बच्छा together तो पहले इसको इतना नोट के लेते हैं, सिंबल यह हो गई, लाइटर के बीचे का लास्ट लेटर पर बाढ़ें, अब नमबर के बीचे का लोजिक क्या है, नमबर के बीचे का इसमें लोजिक है, डिवर्स पोजिशन ओफ एल, एल की पोजिशन ने बाहरा, तो रिवर्स के इतने हो भी पंदरा, प्रस टोटल अमबर उफ लेटर इन अबर, पंदरा प्लस चार उननेश, ऐसे ही, यहाँ पर इसकी है, रिवर्स पोजिशन ओफ लास्ट लेटर, य का रिवर्स, पच्चेश में से 27 दो, दो, और एक, दो, तीन, चार पांक, छे, साथ, साथ, एन, का रिवर्स, 14, 27, 13, और 3, 16, यहाँ पर आगिया, तो यह ऐसी करके एक दिया हो, इसमें, आर का रिवर्स, आर का ठायरा, और 27, 9, प्लस 3, 12, ऐसे करके, आप सोचों के concept कर लोगे, तो यह आजाएगा, तो यह आपर लिखा भी है, रिवर्स पोजिशन, आप लास्ट लेटर, इन वर्ड, तो तो टोटल आपर अपर अपर लेटर, इन वर्ड, तो इसने कहाएगि, रैन, आर यह एन की गोड, क्या होगी गोड, एन, एज़टी, आर से स्टार्ट हो रहा है, हैश आगया, इसका रिवर्स किता होता है, M का, N का, N का रिवर्स होता है, M, यानि कि 14, 13, 13, 13, प्लस 3, यह यहाँ पर इस वलाएगा, फिर का गया है, 27 हैश E, तो E, पहले हैश का मितलब, R से स्टार्ट होगा, और E सके लास्ट में होगा, यह कन्फर्म होगया, और 27 है, E का रिवर्स कितना होता, 22, यानि, कितने होने चाहिए, टॉटल रिवर्स पाँच, तो, दो तो आगे बीच होगया, बीच के तीन, तो जब option देखा, तो यह बाला आगया, रूपी, M, O, N, K, इसको रिकोड करना है, तो, K, M से परसेंटेज आगया, नमबर कहां से आएगा इसमें, K का रिवर्स, तो K की पुरिशन क्या होती है, 11, 27 में से 11 गये, 16, 14, 20, 20 आगया, परसेंटेज, M का है, तो यह आप कर लोगे, यह तो असान से है, J, बता देता हम जिसे, J, बोले तो हैट दरेट, L से L आगया, तो L का बार आप, 15, 14, 14, 19, OK, अब यह अपना next question, यह आपके अच्छा question है, तो यह, मुव करता है, हमने solution पार्ट परी, तो इसके basis पर, यहाँ पर 51, question है, 52 है, फिर यहाँ पर 3, 4 और 5, काफ़ एच्छे questions है, चलते हैं, solution पर, तो इसमें जैसे, हर question के solution के जाए, इसमें भी मैंने वही काम किये है, चुछिए basic concept के लिए होने, और करवाने दोनों ही जरूरी होते हैं, तो उसके लिए होता है, आप जैसे जैसे step है, इस्टाइटिंग में वह सारे steps follow करो, विए shortcut के चगर में आप, फिर shortcut ही हो जाओगे, तो इसमें जैसे दिया है, air quality control system, तो इसको भी, देखो जैसे आपर Q1Z है, इसको अब decode कैसे करेंगे, तो जैसे मैंने इसमें लिए भी, first letter का जाओगा, नमबर का जाओगा, last letter का जाओगा, तो आप इसमें देखोगे, जो first letter है, last letter of word, minus one position, R, ठीक है, number first letter position, A का बन, last reverse position, of a first letter of a word, A का reverse, जैसे, समझें, तो यह आईसे होगा, जैसे मैंने आवे इसको, bifurcation करके, अच्छे से इसको बताया भी है, यह आपर, नाव का भी बताया है, first letter, last letter के position में से एक कम, तो W में से एक कम होगा, तो V आएगा, उसके बाद में number, N का 14 आगया, उसके बाद में काई, last letter, जैस पोजिशन आपर first letter, तो M आगया, तो यह इसका solution होगया, यह जो इसको यहां पर दिया भी होगाई, ठीक है, का गया कि student को convert करो बाद, तो वोई first letter, number और last letter मेंने लिख दिया, first letter में last, T, 19 क्या होता है, T का तो 20 होता है, तो 1 का मोता है, 19 और S, number, तो number का गया है, first letter की position, तो S की position गया है, और last letter, first का reverse, same, इसमें अब next question का गया है, university के लिए, first letter Y का, एक कम, X आ गया, number U का 21 आ गया, last letter, U का reverse, U का reverse कैसे हुआ, तो जैसे, U का 21, 27 में इसमें से, 21 गया तो 6 है, तो 6 है, F की value होती है, तो उसका, या आ गया, F, white dog dog bark, तो अब का गया था, इसमें, क्या था होई, first letter रगा था, last letter, position, minus 1, E में से, A गया, D, first letter की position, W का 23, और, कहा गया है, reverse of first letter, तो 23, 27, 4, D, यहां पर यहां गया, ऐसे करके, इसको किया गया है, dog, तो G में से, 1 जाए गया, तो F आए गया, यहां पर, इसे F लिखा भी हुआ है, और नमबर, पर्स वाले का, तो dog का, D का 4 आ गया, और D का reverse, W हो गया, तो dog का तो यहां गया, अब पार्क, का निकलना था हमें, तो K में से, 1 जाएगा, तो J आएगा, और B का नमबर आएगा, 2, और B का reverse आएगा, भाई, मैनिफिस्टो, तो M, तो O में से, 1 जाएगा, तो N आएगा, और M की position आएगी, तो 13, और M का reverse आएगा, N आएगा, एक्सिदेंट, तो पहले एका नमबर कर लो, तीम में से एक गया, तो S आएगा, और लांच लेटर गया, इसका reverse तो Z आएगा, तो एक कुछ कोश्चिन्स थे, आशा करता हूँ, आपको एक कोश्चिन्स अच्छे समझ बहाए होंगे, लेकिन जब भी आएगी, जब आपने प्रेक्टिस करी होगे, अगर आपको एक वीडियो अच्छा लगए, तो अपने दोस्तों के साथ शियर करो, और हमारे चैनल पर अगर आपने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है, तो इस चैनल को सब्सक्राइब भी करो, थेंक यू,